परिचय राधा, प्लाटफॉर्म पर भीर देखो हाँ सीता, जनसंख्या कितनी चिंता जनकदर पर बढ़ रही है तुम्हें पता है, भारत की जनसंख्या एक तशमलव दो अरब को पार कर चुकी है हाँ, और यदि जनसंख्या का बढ़ना इसी तरह से जारी रहा तो हम हमारी सारी बुनियादी जरूरतों से वन्चित रह जाएंगे हर किसी को परिवार नियोजन के महत्व को समझना चाहिए हाँ, किन्तु इसके लिए हर किसी को जनन स्वास्थे और जन्म नियंतरन का बुनियादी ज्यान होना चाहिए परिवार नियोजन में जनन स्वास्थ के ज्ञान की क्या भूमिका है? अच्छा, आओ मैं तुम्हें जनसंख्या विस्वोट को रोकने में जनन स्वास्थ और इसके महत्व की जानकारी के बारे में विस्तार से बताऊंगी उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विभन्न जनन समस्याओं और कारे नीतियों की पहचान करना जनसंख्या विस्वोट के कारणों को समझना जन्म नियंत्रन की विधियों की पहचान करना MRT को समझना यौन संचारत संक्रमित रोगों की जानकारी प्राप्त करना बंधिता के कारणों को समझना जनन स्वास्थ्य जनन स्वास्थ्य नकेवल जनन रोग या अशक्तता से मुक्ति की बलकी संपूर्ण शारीरिक, मांसिक और समाज कल्यान की एक अवस्था है जनन स्वास्थे का सरुकार जीवन की सब ही अवस्थाओं में जनन प्रक्रियाओं, कार्यों और प्रणाली से है जनन स्वास्थे समस्याए जनन स्वास्थे की मुख्य समस्याओं में शामिल है अनेचिक संगर्भताएं यानी गर्भधारण, मात्र मृत्यों और अक्षमताएं, यौन संचारित यानी संक्रमित रोग, बंध्यता यानी बांजबन, किशोर अवस्था की जनन स्वास्थे समस्याओं संपून जनन स्वास्थे के लक्ष की प्राप्ति हेतू एक राष्टु स्तरिय रणनीति का अनुसरण किया जाता है इसमें विभिन कारिक्रम शामिल हैं, जैसे परिवार नियोजन कारिक्रम 1951, जनन एवं बाल स्वास्थे सेवा कारिक्रम विद्यालेओं में यौन शिक्षा प्रावधान स्वच यौन क्रियाओं और यौन संचारित यानी संक्रमित रोगों की जानकारी का प्रबंद लोगों को जन्म नियंत्रण के विकलपों स्तनपान के महत्व आधिकी शिक्षा उल्प वेधन यानी इमेन्यो सेंटेसिस पर वैधानिक प्रतिबंद जन्संख्या विस्वोट जन्संख्या विस्वोट के कारण व्यापक स्वास्थ्य सुविधाएं बहतर जीवन दशाएं मात्र मृत्युदर में कमे मात्र मृत्युदर प्रस्वावस्था के दोरान एक वर्ष में होने वाली मात्र मृत्यु की संख्या तथा उसी वर्ष में जन्मे जीविद बच्चों की संख्या का अनुपात है शिशु मृत्युदर में कमी शिश्यू मृत्युदर एक वर्ष के अंदर मरने वाले बच्चों की संख्या को उस वर्ष जन में जीवित बच्चों की संख्या से विभाजित करने को दर्शाता है मृत्युदर में कमी समय की एक निश्चित अवधी के दौरान, एक निश्चित क्षेत्र की जनसंख्या में होने वाली मृत्यु का अनुपात है सामाण्य तह प्रतिवर्ष एक हजार लोगों में से होने वाली मृत्यु की संख्या के रूप में इसकी गणना की जा सकती है जन्मनी अंत्रण विधिया, खृत्रिम विधिया, राश्ट उस्तर पर जन्म नियंत्रण के विभिन कारिक्रम शुरू किये गए हैं, जैसे विवाह की वैधानिक आयू बढ़ा कर स्त्रियों के लिए 18 वर्ष और पुर्षों के लिए 21 वर्ष करना, दमपत्यों को छोटे परिवार के लिए प्रोचाहन, हम दो हमारे दो को बढ़ावा जन्म नियंत्रण की प्राकृतिक विधिया प्राकृतिक विधिया डिम्ब एवं शुकराणू के मिलने की संभावनाओं के परिहार के सिध्धान्थ पर कारे करती हैं, वे इस प्रकार हो सकती हैं आवधिक साइयम, इस विधि में दमपत्ती आवर्थ चक्र से 10 से 17 दिनों तक जिसके दोरान डिम्बोद सर्जन की संभावना रहती है, संभोग से परहेज करते हैं बाह्य, स्खलन या अंतरित मैथुन, इस विधि में वीर्य सेचन से बचने के लिए पुरुष साथी स्खलन से ठीक पहले यौनी से अपना लिंग बाहर निकाल लेते हैं स्तन्यकालीन अनावर्थ, इसका तातपर उस अवधी से है, जिसके दोरान मा बच्चे को स्तनपान कराना जारी रखती है और इस दोरान गर्वधारण की आवधिक संभावनाएं प्रायह नगण्य रहती हैं जन्मनियंत्रण की कृत्रिम विधियां रोधविधी रोधक साधनों के माध्यम से अंडानू और शुक्रानू को भौतिक रूप से मिलने से रोका जाता है उदाहरन कंडोम ये रबार या लेटेक्स के बने होते हैं जिनसे पुरुषों के लिंग या स्त्रियों की यौनी या गर्भाशय ग्रीवा को मैथुन से ठीक पहले ढखा जाता है इसके फल स्वरूप स्त्री के जनन मार्ग में शुक्रानू का प्रवेश नहीं हो पाता है डायफ्रम यानी तनुपट गर्भाशय ग्रीवा टोपी वॉल्ट अन्तह गर्भाशय युक्तिया ये युक्तिया विशेशग्यों द्वारा यौनी मार्ग से गर्भाशय में लगाई जाती है ये शुक्रानू की भक्षकानू क्रिया यानी पैगोसाइटिस बढ़ा देती है जिससे शुक्रानू की गतिशीलता तथा निशेचन क्षमता कम हो जाती है गर्भ निरोधक गोली प्रोजेस्टेरोन अत्वा प्रोजेस्टोजन एस्टोजन के सम्मिश्रण की छोटी खुराकों के रूप में उपलब्ध ये गोलिया आर्तव काल यानी साथ दिन की अवधी को छोड़ कर रोज ली जा सकती है ये अंडोज सर्जन और रोपण को संदमित करती है टीके के रूप में गर्भ निरोधक प्रोजेस्टोजन अकेले या फिर एस्टोजन के साथ सम्मिश्रण में टीके या त्वचा के नीचे अंतरोप यानी इंपलांट के रूप में दिये जाते हैं शलक्रिया विधिया इन्हें बंध्यकरण भी कहा जाता है ये विधिया गर्भ धान से बचाव की अवधी विधिया यानी टर्मिरल मेथ़द्स हैं ये दो प्रकार की होती हैं शुक्रवाहक यानी उच्छेदन वैसिक्टो में इसमें शुक्रवाहकों के एक छोटे भाग को हटा दिया जाता है नलिका उच्छेदन इसमें डिम्ब वाहिनी के एक छोटे भाग को हटा दिया जाता है सगर्भता का चिकिटसीय समापन गर्भावस्था पून होने से पहले जान बूजगर या स्वेचिक रूप से गर्भ के समापन को चिकिटसीय सगर्भता समापन या प्रेरित गर्भपात कहा जाता है बारत सरकार ने चिकटसीय सगर्भता समापन के दुरुपियोग को रोकने हेतु इसे कुछ सक्थ शर्तों के साथ 1971 इसभी में कानूनी स्वीकृती प्रदान कर दी थी सगर्भता की पहली तिमाही अर्थाद बारह सप्ताह की अवधी के दौरान चिकित्सिय सगर्भता समापन को अपेक्षाकृत अधिक सुरक्षित माना जाता है यौन संचारित रोग सहवास जन्य रोगों या संक्रमनों को सामोहिक रूप से यौन संचारित रोग कहा जाता है सुजाक उपदंश यानी सिफिलिस जननिक परिसर्प क्लेमिडियता यानी क्लेमिडियासिस लेंगिक मस्से ट्राइकोमोनसता यानी ट्राइकोमोनियासिस यक्रत शोत B और AIDS संचरन की विधी रक्ताधान असुरक्षित सहवास संक्रमित सुईयों और शल्य उपकरणों का साजह प्रयोग संक्रमित मासे बच्चों को यौन क्षेत्रों में लक्षन पुजली तरल पदार्थ का स्राव दर्द सूजन जटिलताएं यानी समस्याएं शुरोणी शोतज रोग गर्भपात मृत शिशुजन्म अस्थानिक सगर्भता बंधिता जनन क्षेत्र में कैंसर रोक्थाम अन्जान व्यक्ति या बहुत से व्यक्तियों के साथ यौन संबंध से बचे सहवास के दोरान हमेशा कंडों का उपियोग करें संदेह की स्थिती में आरंभिक जाच और संपून चिकित्सा से समस्याओं से बचाव हो सकता है बंधिता बंधिता से तातपर्य असुरक्षित सहवास के बावजूद संतानोत पत्ती की असमर्थता से है बांज दमपत्तियों को संतानोत पत्ती के योग्य बनाने की विभिन विधियां सहायक जनन प्रोध्योगी की कहलाती है ये हैं पात्रे निशेचन, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, युगमक अंतह डिम्ब वाहिका अंतरण, अंतह कोशकिय शुक्राणू निक्षेपन यानी इंट्रा साइटो प्लास्मिक स्पर्म इंजेक्शन, प्रत्रिम वीर्यसेचन यानी आर्टिफिशल इंसेमिनेशन. इस विधी में प्रयोगशाला में अनुरूपी परिस्थितियों में पत्नी या दातास्त्री के डिम्ब और पती या दाता पुरुष के शुक्राणू एककत्र कर उन्हें युगमनज का निर्मान करने हेतु प्रेरित किया जाता है. फिर इन युगमनज या भ्रूनों को डिम्ब वाहिनी नली या गर्भाशे में स्थानांतरित कर दिया जाता है. युगमक, अंतह, डिम्ब वाहिनी नली स्थानांतरण इस विधी में दाता के डिम्ब को दूसरी स्त्री की डिम्ब वाहिनी नली में स्थानांतरित कर दिया जाता है. अंतह कोश की य शुक्राणु निक्षेपन इस विधी में प्रयोगशाला में एक शुक्राणु सुई के जरिये सीधे अंडाशे में निक्षेपित कर दिया जाता है. कृत्रिम वीर्य सेचन इस तक्नीक में पती या किसी स्वस्थ दाता से लिये गए शुक्राणु को कृत्रिम रूप से स्त्री की योनी अत्वा गर्भाशे में डाला जाता है. क्या आप जानते हैं? क्या शीलता में कमी या फिर पून बंधिता भी आ सकती है. इसलिए शुक्राणु को क्षती से बचाव हेतू लाप्टॉप को हमेशा मेज पर रखना चाहिए. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं. जनन स्वास्थिका तात परे जनन की सभी अवस्थाओं अर्थात शारेरिक भावनात्मक व्यावहारिक और सामाजिक पहलूओं के कल्यान से है. स्वास्थिकी बेहतर सुविधाओं तथा जीवन के रहन सहन की बेहतर परिस्थितियों के कारण जन संख्या में विस्पोटक व्रिद्धी को बढ़ावा मिला. जन्म नियंत्रण के लिए विभिन गर्भ निरोध को पाए अपनाए जा सकते हैं. चिकित्सी सगर्भता समापन आमतोर पर बलातकारों संयोगिक सहवास आदिके कारण होने वाली अन्चाही सगर्भता से छुटकारा दिलाने हेतु किया जाता है. वहीं MTP की यह क्रिया उस्थिती में भी की जा सकती है जब गर्भावस्था का जारी रहना मा या भ्रून अथ्वा दोनों के लिए हानिकारक अथ्वा घातक हो. सहवास के कारण संचारित होने वाले रोग या संक्रमन यौन संचारित रोग यानी STD कहलाते हैं. दो वर्षों तक बिना किसी सुरक्षा के सहवास के बाद भी गर्भाधान अथ्वा संतान उत्पती न हो पाने की स्थिती बंधिता कहलाती है.